अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे What is NATO, objectives और टॉप टेन क्वेश्चंस जो कि NATO के बारे में डिफरेंट एग्ज़ाम्स में पूछे जाते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं What is NATO. NATO जो है ये एब्रीविएशन है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो NATO जो है ये एक मिलिट्री अलायंस है बिटवीन ट्वेंटी एट इसमें यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, two North American countries and one Asian country. मैं यहाँ पे आपको एक बात यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि यहाँ पे ट्वेंटी एट यूरोपियन कंट्रीज़ लिखे हुए हैं, टू इसमें नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं और एक इसमें एशियन कंट्री है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसकी जो कंट्रीज़ हैं वो थर्टी वन है। इनमें एक ऐसा कंट्री है जो कि टर्की है, जो कि एशिया में भी आता है और यूरोप में भी आता है और वो इस NATO का पार्ट है। तो इसलिए जो इसके टोटल मेंबर्स हैं वो थर्टी हैं, लेकिन इसमें कहा यह जाता है कि ट्वेंटी एट इसमें यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, दो इसमें नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं और एक इसमें क्या है वो एशियन कंट्री है। तो वो एशियन कंट्री वही है टर्की, जो कि एशिया में भी आता है, उसका कुछ एरिया जो है और कुछ उसका एरिया जो है वो यूरोप में आता है, तो इसलिए उसको यूरोपियन कंट्री में शामिल किया जाता है। These are thirty member states of NATO. Next हम डिस्कस करते हैं कि इसकी ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। NATO का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वही है कि to guarantee the freedom and security of its member states through political and military mean. तो हम इसमें फिर अलग अलग डिस्कस करेंगे कि पॉलिटिकल मीन क्या है और इसमें मिलिट्री मीन क्या है। पॉलिटिकल मीन से मुराद ये है कि it promotes democratic values and enables its member states to consult and cooperate on defence and security related issues, build trust and in long run prevent conflict. ये है उसका पॉलिटिकल जो पर्पज़ है, जो पॉलिटिकल उसका जो मीन है वो ये है कि ये पॉलिटिकली डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को भी क्या करती है, प्रमोट इम्प्रूव करती है, ये प्रमोट करती है, और जो जितने भी सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं उनके ऊपर जो मेंबर स्टेट्स हैं वो कंसल्ट भी करते हैं और कोऑपरेट भी करते हैं। तो इस तरह जो है वो किसी भी जो कॉन्फ्लिक्ट है उससे बचा जा सकता है। सेकंड पे इसका मिलिट्री मीन है। मिलिट्री मीन की बात करें तो मिलिट्री मीन में यह है कि जो NATO है ये एक्चुअली कमिटेड है किसके साथ, पीसफुल रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स के साथ। अगर जो है डिप्लोमेटिक एफर्ट्स जो हैं वो फेल हो जाती हैं तो it has military power, क्योंकि ये मिलिट्री अलायंस है, तो फिर उस डिस्प्यूट को मिलिट्री पावर के ज़रिए क्या करता है, वो टैकल करता है। तो ये है इसका मिलिट्री मीन। तो ये ऑब्जेक्टिव्स थे NATO के। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं NATO इस्टेब्लिश्ड कब हुई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इसके टोटल मेंबर स्टेट्स कितनी है और ऑफिशियल लैंग्वेजेस कितनी है। NATO was established at Washington DC. DC stands for District of Columbia.
फोर अप्रैल नाइनटीन फोर्टी नाइन में ये वहाँ पे इसको साइन किया गया और यही वजह है कि इसको वाशिंगटन ट्रीटी भी कहा जाता है। तो इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर इसका जो है वो ब्रसेल्स में है। ब्रसल जो है ये कैपिटल है बेल्जियम का। तो करंट मेंबर स्टेट्स जो है थर्टी हैं। मैं पहले भी आपसे ये डिस्कस कर चुका हूँ कि इसमें ट्वेंटी एट यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, दो इसमें नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं और एक इसमें क्या एशियन कंट्री है। और ये थर्टी कंट्रीज़ हैं, एशियन कंट्री भी वही है जो यूरोपियन कंट्रीज़ में भी उसको कंसिडर किया जाता है। तो that's why जिसके टोटल मेंबर स्टेट्स हैं वो थर्टी हैं। और इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं वो दो हैं, उसमें एक इंग्लिश है और सेकंड उस पर फ्रेंच है। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं who was the first secretary general of NATO and who is the current secretary general of NATO. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि जो फर्स्ट सेक्रेटरी जनरल था वो था द लॉर्ड एस्मे। ये 1952 से लेकर 1957 तक रहा। और इसी तरह अगर करंट सेक्रेटरी जनरल की बात करें तो वो है Jens Stoltenberg. Among secretary generals of NATO he is ranked as thirteenth secretary general of NATO. और इसके अलावा इसने जो ओथ लिया वो फर्स्ट अक्टूबर 2014 में, और he will serve as secretary general of NATO until September thirty two thousand twenty two. और क्योंकि ये नॉर्वे से है तो ये नॉर्वे की जो लेबर पार्टी है उससे इसका ताल्लुक़ है। और इसके अलावा he also served as thirty fourth prime minister of Norway. Next हम डिस्कस करते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो कि NATO से रिलेटेड हैं और डिफरेंट एग्ज़ाम्स में पूछी जाती हैं, उनको हम वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे। फर्स्ट एमसीक्यूज़ है NATO is also known as. Option A है मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी, ऑप्शन बी है वाशिंगटन ट्रीटी, ऑप्शन सी है ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है वाशिंगटन ट्रीटी, क्योंकि NATO जो है इसको साइन किया गया वाशिंगटन डीसी में ऑन फोर्थ अप्रैल 1949 में, तो यही वजह है कि इसको वाशिंगटन ट्रीटी भी कहा जाता है। मैं आपको यहाँ पे मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी के बारे में भी थोड़ा सा बता दूँ। मैस्ट्रिक्ट ट्रीटी जो है ये सेवन फरवरी 1992 में साइन हुआ और ये इफ़ेक्टिव हुआ फर्स्ट नवंबर 1993 में। और इस ट्रीटी के थ्रू जो है जो यूरोपियन कमीशन था उसको कन्वर्ट किया गया यूरोपियन यूनियन में। और ट्रीटी ऑफ वर्साइल्स जो है ये साइन हुआ twenty eighth June nineteen nineteen और यही वो ट्रीटी था जिसने एंड किया वर्ल्ड वार वन को। सेकंड एमसीक्यूज़ है how many members are of NATO? Option A है ट्वेंटी एट, ऑप्शन बी है ट्वेंटी नाइन, ऑप्शन सी है थर्टी, ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो थर्टी है, जिसको हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि आपने थर्टी वन कंट्रीज़ काउंट नहीं करने, क्योंकि जो टर्की है वो एक ऐसा कंट्री है NATO का जो कि एशिया में भी आता है, क्योंकि उसका कुछ एरिया एशिया एशिया में है और उसका जो कुछ कुछ एरिया है वो यूरोप में है, तो यूरोपियन कंट्रीज़ में भी उसको काउंट कर रहे हैं और इसको एशियन कंट्री भी काउंट किया जा रहा है। तो कंट्रीज़ जो हैं वो थर्टी ही है। एम सी क्यूज़ नंबर थर्ड है NATO is a alliance. NATO किस टाइप का अलायंस है? ऑप्शन ए है उसमें इकोनॉमिक, ऑप्शन बी है सोशल, ऑप्शन सी है मिलिट्री, ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि NATO जो है एक मिलिट्री अलायंस है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन सी है, मिलिट्री अलायंस। फोर्थ एमसीक्यूज़ है the two official languages of NATO are. Option A है English and French Arabic, option B है English and French, option C है इंग्लिश एंड स्पेनिश और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इंग्लिश एंड फ्रेंच, और NATO की जस्ट ये दो ही ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं। फिफ्थ एमसीक्यूज़ है the headquarter of NATO is located in which city? Option A है जिनेवा स्विट्ज़रलैंड का कैपिटल है, ऑप्शन बी है ब्रसेल्स जो कि कैपिटल है बेल्जियम का, ऑप्शन सी है पेरिस जो कि कैपिटल है फ्रांस का, और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ब्रसेल्स जो कि बेल्जियम का कैपिटल है। सिक्स्थ एमसीक्यूज़ है NATO allies extended Jens Stoltenberg's term as secretary general of NATO until. Option A है तीस सितंबर 2022, ऑप्शन बी है तीस अक्टूबर 2022, ऑप्शन सी है तीस नवंबर 2022 और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है तीस सितंबर 2022 तक जेन्स स्टोल्टनबर्ग जो है वो NATO का जनरल सेक्रेटरी रहेगा। MCQs number seven, NATO was founded with the aim of increasing ability of West to resist the threat of. Option A है कैपिटलिस्ट, ऑप्शन बी है कम्युनिस्ट, ऑप्शन सी है बोथ ऑफ these और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है कम्युनिस्ट ब्लॉक। साथ साथ मैं आपको ये बता दूं, कम्युनिस्ट ब्लॉक से मुराद सोवियत यूनियन और उसके जितने भी अलाइज हैं, और कैपिटलिस्ट ब्लॉक जो है वो NATO है। NATO में जितने भी कंट्रीज़ हैं, यूएसए है और उसके जितने भी अलाइज हैं उनको कैपिटलिस्ट ब्लॉक कहा जाता है। एट्थ एमसीक्यू Which country has joined NATO recently in 2020? Option A है नॉर्थ मैकेडोनिया, ऑप्शन बी है एस्टोनिया, ऑप्शन सी है नॉर्वे, ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन ए है North Macedonia. Ninth MCQs, who is the current Secretary General of NATO? Option A Jaap de Hoop Scheffer, option B Anders Fogh Rasmussen, option C Jens Stoltenberg और ऑप्शन जो डी है वो है नन ऑफ दीज। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है जेन्स स्टोल्टनबर्ग, और जो कि आई थिंक हमने पहले उसको जेन्स स्टोल्टनबर्ग पढ़ा है, तो जिसका जो करेक्ट जो वर्ड है वो स्टोल्टनबर्ग है। Tenth and last MCQs, which of the following member state hosted 3 days NATO summit 2021? Option A United States of America, option B Belgium, option C Norway, option D none of these. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी बेल्जियम।